हलो प्रेंज वेल्कम बैक आफ्टर दे ब्रेक और आज हम बात करें डॉक्टर प्रताप चुहान से अलसर याने की चालो के बारे में आईए अपनी चर्जा को आगे बढ़ाते हैं ची डॉक्टर साब तो क्या कारण होता है जिसकी वेज़े से वो जो परत होती है जी वो खतम होनी लग जाती है ठी नाट वाईक जैडाए ब्रोड़न के भाजन में भी सायक होता है लेकिन उसकी जो क्वैंट होती है वो इतनी होती है के हमारी अं संट की परत है वह उसको घ्रास्त करती है उसको ऊसमें कैसी की शक्ती होती है लेकिन प्रॉब्लम तब आती है यह तो इंटरनल हमारा एसे हुआ प्रॉब्लम जब आती है कि बाहर से जब हम केवल एसेड ही खाते रहें और एलकलाइन विल्कुल ना खाएं बेसिक चीजें जो उसके विपरीत हैं उनका सेवन ना करें जैसे बहुत ज्या बारत में तो बहुत प्रचलित हैं मसाले कि वारतो सबजी कि बनाते हैं लोग उसमे अतनी लाल मिर्च डालते हैं कि आदमी थोड़ा जीप पे रखे तो जीप इस छाला निकला है इन तो इतना ऊसमे घरमाईश होती है यह आगले दिन च्छाले निकलाते है क्योंकि लोगो चाहिए, कितना खाना चाहिए, पानी कप पीना चाहिए, नहीं पीना चाहिए, उसको पालन ना करें, कभी जो एक खाना खाने का कोई समही नहीं है, सुबह नाश्ता किया, फिर रात को डिनर ही किया, दिन बर चाय पीते रहे, गुटका खाते रहे, पान खाते रहे, पता नही होगा। डॉक्टर्स भी कई वर बताते हैं आपको या कोई ऐसी दवाई डॉक्टर देते हैं तो साथ में वो कुछ दूसरी एंटासेड भी आपको दे दिया करते हैं पेंकिलर्स हैं एस्पेरीन वगरा हैं इनसे होता है इनसे भी फरक पड़ता है और इसके अलावा बहुत कारण है मांसिक तनाव मेंटल टेंशन जो है स्ट्रेस की वज़े से भी एसिड बोड़ी में निकलता है अंदर पेट में निकलता है तो यह जरूर ध्यान रखिए अगर आपको अलसर की प्रॉब्लम है जी सबसे पहले अपना खान पान खाने का तरीका तोर तरीका कब खात दो नें ठीजान चाहिए और यह थ्यान रखना चाहिए कि आपका माइंड भी जो है रिलक्स रहना चाहिए पोसिश यह भी करनी चाहिए कि देखना चाहिए कि कहीं आपके भोजन में कोई ऐसी चीज तो नहीं किन को आप नहीं ले रहे हैं यह भूश्य घर गड़ी चीज पहले उनसे बात करते हैं हलो अलो हाजी वेलकम टू आवर शो आरोगया मंत्रा अपना नाम बताइए कहां से बोल रहे हैं अच्छा ठीक है यहाँ पर डॉक्टर प्रताप चौहान है पूछे उनसे अपना अप्रशन ऑफ आप अपी पताईए मेरेको जी इस हो मिरू का अट् जी तो इसके लिए कोई मेरे को बताएं को आपका जो आपका इसा नहीं होता है यह नहीं ऑनियों existing नहीं अगर ष्जास ने घ्राइदा नहीं होता है कि क्या चुल एसमें सब्सक्राइब भी मात्र त्रिफला आप सेवन करना शुरू करें बहुत सिंपल सी चीज है और कोई इसका दुष्प्रभाव नहीं है त्रिफला पूरी पूरी जिंदगी खा सकते हैं कोई डरने की बात नहीं तो हरड बहेडा आप दो बार ले ले तो बहुत अच्छा रहेगा एक तो सुबह न तो इससे दोनों काम आपके हो जाएंगे अगर पाचन में कोई प्रॉब्लम है तो पाचन भी अच्छा हो जाएगा आपका और अगर जो है अंदर कोई गैस वगरा बन रही है वो भी ठीक हो जाएगी पेट भी आपका साफ रहेगा लेकिन साथ में खाने पीने का जरूर ध कोड़े समय से इनको थोड़ा दो तीन महीने शांती दीजिए सिंपल खाना खाईए जो आराम से पच्छता है हरी सब्जियां है लौकी तोरी टिंडा ऐसी चीजें खाईए मोंगी की दाल है खिचडी है दलिया वगरा इसको खाया तो मुझे तो उम्मीद है इसी से आपका बहुत आराम आ जाएगा लेकिन फिर भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम रहती है तो दिल्ली में हमारी कई सारी क्लिनिक्स हैं आप हमारे डॉक्टर से जा करके किसी से पर्सनल भी आप मिल सकते हैं चेक अप करा सकते हैं और दवाईयां आयर्विदिक ले सकते हैं ठीक है अच्छा जी तो आप आज से और अभी से जैसे डॉक्टर साब ने आपको बोला त्रिफला का सेवन शुरू कीजिए और हमें पूरी पूरी उमीद है कि आप जरूर चल्दी ठीक हो जाएंगे हमें कॉल करने का बहुत बहुत धन्यवाद ची डॉक्टर साब तो क्या अचा कई बार कभी कभार आपके इस्टो फैगस जो भोजन की नली वहां पर भी कुछ लोगों को ओ शुजन हो जाती है लाली मा आ जाती रेजनस वहां जाती है तो स्में भी कभी कभार आप जब खाना खाते हैं तो वहां पेन हो सकता है या पेट में दर्द होगा आपको जलन होगी, खटी डखा रहे हैं आपको आएंगी, कभी कबार ऐसे इहां तक उपर तक आ जाता है, यह भी होता है कि पेट के उपर का जो वाल्व है कर गर्मी की वसे इतना धिला हो जाता है, कि जैसे आप लेटते हैं, तो लेटने पर सारा जो है, जो आपके गले तक आजाता हैं, और कभी कबार ऐसा भी देखने में आया है, कि जब उल्टी वगरा होती है, यह उपर को जो पानी आता है, तेजाब आता है, उसमें थोड़ा सा कहीं खोन भी आ सकता है, क्योंकि अंदर जखम बना हुआ है, तो वो आपको अगर छिल जाएगा ज्यादा, ज्यादा एस और कई लोगों को खाने खाली पेट पर दर्द होता है, किसी को खाना खाने के बाद में दर्द होता है, तो यह तमाम लक्षन अगर आपको होते हैं, तो इसका परिक्षन ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि अगर समय से आप इसका इलाज कर लेंगे, ठीक ठाक से, आयर विद लेना चाहते हैं, लेकिन आपको मालूम है कि कोई भी जखम जो है, वो एक भ्हनक रोग में भी कनवर्ट हो जाता है, जी डॉक्टर साब, और हम आपसे यह भी जाना चाहेंगे, कि आयर वेद में इसके अप्रोच क्या है, इलाज का अप्रोच क्या है, लेकिन हम इस बारे म ना करें, आपको कॉल करना है, हमारे नमबर पर 01294040404, इस नमबर पर कॉल करके आपना नाम और नमबर रिजस्टर कराईए, चीवा आयरवेदा के एक्सपर्ट टीम आप डॉक्टर्स आपसे बातचीत करेंगे, पूरा डिटेल में कंसल्टेशन करेंगे, और देंगे आ आपको आपके रोग का समाधान, वक्त आगे एक छोटे से ब्रेक का, मिलते हैं आपसे इस प्रेक के बाद,